दोस्तो आखेगार जिस बाइक का इंतिजार था उसे आज लॉंच कर दिया गया है जी दोस्तो हम बात करने वाले टीवेस की तरफ से जो न्यू बाइक लॉंच की गई है 125cc में इस बाइक का नाम अब ओफिसियल रिविल्ड कर दिया गया इसमें आपको 125cc का engine लगावा देखने को मिल जाता है बट इस चोटी सी bike में आपको 10 सारे feature देखने को मिल जाता है इसके टोप model जो है, उसमें आपको smart करने के जो feature होता हो भी इसमें देखने को मिल जाएगा बाकि variant और कीमत के बारे हम बात करें तो drum brake variant जो है उसका 46 रूपे एक्स रूम प्राइज है बाकि disc brake का जो है वो अलग प्राइज है इसमें आपको drum brake में आपको 4 कलोर उपसन देखने को मिल जाता है red, blue, black और yellow और उसके आगे अगर हम बात करें इसके design की तो TBS ने radar को आधूनिक design दिया गया है जो Yawa को ध्यान में रखका त्यार किया गया है इस बाइक के front में आपको fully LED का setup देखने को मिल जाता है, front में आपको LED headlight और साथ में ही आपको LED DRL भी देखने को मिल जाता है यहाँ पर जो DRL है वो भी LED में है बट यहाँ पर आपको split में देखने को मिलता है, दो अलग-अलग DRL देखने को मिलता है वह अगर इसके back side अगर हम चलते हैं, tail light की बारे में बात करते हैं, तो tail light में भी आपको LED का use देखने को मिल जाता है जो कि इस bike को fully LED setup देखने को बनाता है, बट यहाँ पर अगर हम इंडिकेटर के बारे में बात करते हैं, तो आपको यहाँ पर हेलो जिन बार्ट देखने को मिलता है, जो कि यलो कलर में इसका इंडिकेटर जलेगा, जब आप आप इसको on करें कुछ और features के बारे में बात करें, तो इस bike में आपको 10 लिटर का fuel tank capacity देखने को मिल जाता है, सिंगल पिस हैंडल बार दिया गया है, डूल टॉन वाला सामने का मटगाड है, क्रेस प्रोटक्टर इसमें दिया गया है, इंजन संस गाड दिया गया है, स्प्लीट सीट, उपर प्रोटर वे exhaust, साड़ी गाड, सतरेंज के पईये और हेलोजिन टन सिंगनल इंडिकेटर भी आपको इस bike में देखने को मिल जाता है, इसके अलावा इस bike में आपको दो riding mode भी देखने को मिलते हैं, eco और power, eco mode में company बता रही है कि सबसे अच्छा mileage मिलने वाला है, चाहे आप भीड वाले इलाके में भी क्यों आप ट्राफिक वाले इलाके में क्यों ना drive करें या ride करें, आपको इसमें अच्छा खासा mileage मिल जागा, power mode में है जो कि company के तरफ से claim किया जा रहा है कि 10 person आपको ज़्यादा power देखने को मिलेगा, eco mode से मतलब थोड़ा सा acceleration और pick up आपको इसम access command वाला भी option देखने को मिल जाता है, जो app के through connect हो जाएगा और आप इसमें अपने voice से इस bike को crawl कर पाएंगे, चला पाएंगे, और जैसा कि पहले भी आपको antork में antork जो res xp 125 आया है, उसमें जो feature देखने को मिलता है, वो feature भी आपको इसमें देखने को मिल रहा है, साथ ही आप अपने document को save कर सकते हैं, और सारा जो process है, इनका जो app है, tbs का, उसके app के through आपको सारा कुछ उसमें देखने को मिल जाएगा, सारा documents आप उसमें save कर सकते हैं, और यहाँ पे आप सारा कुछ screen पे वो सो होता हुआ दिख जाएगा, call alert, message वगरा, यह सारा कुछ आपको इस में को मिल जाएगा, मान के निएं कि समझ जाएए कि जो race Xp125 था, उसमें वाला जो feature है इसमें अपको आपको देखने को मिल जाएगा, तो आप मान के चलकी सारा जो feature है, आपको इस बैक में को मिल जाता है, और इसका जो waste variant है उसमें अगर instrument console के बारें बात करता है, उसमें आपको negative LCD cluster देखने को मिलता है इसके जो टोप एंड वेरियंट है उसमें आपको पाँच इंच का TFT color console देखने को मिल जाता है वहीं इस बाइक में आपको monosock suspension देखने को मिलता है और जो ground clearance है वो 180 mm का ground clearance दिया गया है 0-60 यह bike 5.9 seconds में चली जाती है वहीं इसके engine के बारे में बात करें तो 124.8cc का आपको इसमें engine देखने को मिलता है साथ इस bike में 3 valve वाला unit दिया गया है air cooled आपको इसमें engine देखने को मिल जाता है वही power figure के बारे हम बात करें तो 11.4 PS का power आपको 7000 RPM पे देखने को मिल जाएगा और 11.2 Nm का torque आपको 6000 RPM पे देखने को मिल जाता है इस bike में साथ ही अगर बात करें कि इसके digital instrument console में आपको क्या कुछ देखने को मिलता है सबसे पहले मैं आपको बता दू जो टोप मोडल है उसमें आपको 5000 का TFT screen तो मिलता ही है बाकि जो इसका जो लोवर वेरियंट उसमें आपको negative LED यूनिट देखने को मिलता है हाला कि दोनों ही यूनिट में चाला को धेर सारे जनकारी मिलती है जैसा कि आपको इसमें कई ट्रीब मेटर देखने को मिल जागा गियर पोजीशन इंडिकेटर साइड इस्टेंट कट अप स्विच वाला इंडिकेटर टाइम टेको मीटर माइलेज फ्यूल रेज यह सारा कुछ आपको इसमें देखने को मिल जागा इसके TFT डिस्पेले को TVS के एप के माधियम से स्मार्टफोन से जोड़ा जा सकता है जैसा कि आपको जोडने के बाद आपको इसमें टन बाइटन नविकेशन देखने को मिल जागा वोइस असिस्ट देखने को मिल जागा, कॉल मनेजमेंट, मैसेज नोटिफिकेशन अलर्ट, आई स्पिट अलर्ट, लो फ्यूल असिस्ट और डिजिटल डेकुमेंट इस्टोरेज भी देखने को मिल जाता है इसके TFT डिस्पेले में आपको ओटो ब्राइटनेस का भी कल्प दिया गया है, साथ ही दिन और रात मोड जो होता है, उसमें आपको उप्योग करने में असानी हो, इसलिए आप इसमें जो इसका इस्टुमेंट कंसोल है, उसके कलर को भी आप चेंज कर सकता है, अगर आपक अगर आप राइट करते हैं, तो आप इसके ब्राइटनेस को कम कर सकते हैं, साथ ही उसके इंजन और गियरबोक्स के बारे में बात करें, तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बता दिया कि 124.8cc का इंजन देखने को मिलता है, साथ ही इसमें आपको 5-speed gearbox देखने को मिल जाता है, जिसे बाइक को switch gear को उप्योग करके बदला जा सकता है, और वहीं इस बाइक के मैलेज के बारे में बात करें, तो आपको कमपनी इसमें जो एक कलेम करती है, 67 km पर लीटर, जो की 125cc सेग्मेंट के लिए काफी है, और TBS के लिए इस जो powerful बाइक है, इसके लिए तो बहु 7 km तक का मैलेज मिल जाएगा, जो की कमपनी बता रही है, बट अगर रियल मैलेज देखें, जैसे कि हम सारे लड़के जो होते हैं, अगर राइट करते हैं, तो उसमें आपको करीबन 50 या 48 km पर लीटर तक का मैलेज देखने हों मिल जाएगा, और वहीं इसका जो top speed वो कमप क्लेम करती है, जबकि मैंने उसको खुद 135 km पर आवर के speed पे चलाया है, जबकि 4 सार पुरानी होने के बावजुद, कमपनी के दावाय के power mode में, इको mode के मताबले जैसा कि आपको मैंने बता है, 10% जादा mileage मिलता है, 0.4 second तेज भी चलता है, इको mode से अगर आप power mode में switch करते ह तो 0.4 second आपको ज़्यादा तेज उसमें देखने को मिलता है, मतलब थोड़ा सा response ज़्यादा करेगा तुरंत, अगर आप acceleration भी देते हैं, तो मतलब 1 second के अंदर, मतलब minutes जो second होता है, उसमें आपको ये चीज़े देखने को मिल जाएगा, अलग कि अगर आप eco mode में चलाते ह है कि आपको power mode से 3% ज़्यादा mileage मिलने वाला है, इको mode में, suspension और brake के बारे में बात करें, तो जो suspension है front में वो आपको 30 mm telescopic fork वाला suspension देखने को मिल जाता है, rear side में आपको monosak suspension देखने को मिल जाएगा, जो 5 step तक आप इसको pre-load adjust कर सकते हैं, brake के बारे में बात करें, तो जो disc variant है, उसके सामने में आपको 240 mm का pedal disc brake देखने को मिल जाता है, जो drum variant वाला bike है, उसमें आपको 130 mm का drum brake front में देखने को मिल जाएगा, rear में 130 mm का drum brake देखने को मिल जाएगा, TVS Radar भारती बाजार में Pulsar 125, Bajaj NS 125 और Honda SP 125, Honda Sign और Hero Glamour जैसी मोडल को टकर देने के लिए उतारी गई है, वहीं अगर इस बाई के seat height के बारे में बात करें, तो इसका seat height 780 mm दिया गया है, वहीं अगर इसके ground clearance के बारे में बात करें, तो 180 mm का ground clearance देखने को मिल जाता है, जो इस बाई के कुछ Dan Mention के बारे में बात करें, तो जैसे कि यहाँ पर आपको wheel base 1326 mm देखने को मिलेगा, बाकी का जो है आपको screen पर देख सकते है, मैं screen shoot लगा दे रहा हूँ, बाकी इसमें आपको tire size है, वह आपको 80 by 100 by 17 section का आपको tubeless tire देखने को मिलता है, जो 17 section है वह आपक wheel का size होगी है, 17 section का आपको, 17 inch का आपको wheel देखने को मिलता है, तो front में आपको 80 by 100 का tubeless tire देखने को मिल जाता है, rear में आपको 100 by 90 का 17 section का आपको tubeless tire देखने को मिल जाता है, इस bike में आपको 4 color option देखने को मिलता है, जैसे कि मैंने पहले बताया था, तो यहाँ पर आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हैं चारों बाइकों को एक साथ जैसा कि येलो, रेड, ब्लू और ब्लेक ये चार कलर उप्सन के साथ इस बाइक को उतारा गया है वही अगर इसके प्राइजिंग के बारे में बात करें तो जैसा कि मैंने पहले विए आपको बताया कि जो ड्रम ब्रेक विरियंट है उसका सततर हजर पांस रूपए एक सोरों प्राइज पढ़ेगा और जो डिस वला ब्रेक है उसका विरियंट का प्राइज का प्राइज है पचासी हजा चार सो उनतर रूपए 85,469 रूपीज एक सोरों प्राइज होने वाला है जो की ओन रोड लगबग 1,500,000 के अंदर ही इसका ओन रोड प्राइज होने वाला है आखिर में एक चीज और बताना भूल गया था अगर इस बाइक के कार्बोवेट के बारे में बात करें तो इसका जो वजन है एक सुटेस के जी आपको इस बाइक का कर्बोवेट देखने को मिलने वाला है तो आसा करता ह किसमें देखने को मिलता है किसमें आपको पीकप ज्यादा देखने को मिलेगा मतलब इन चारो बाइकों को बारे में एक टकर लगाने वाला वीडियो बनाने वाला हूँ तो इस वीडियो को बाद आपको नेक्स वीडियो वही देखने को मिल सकता है तो चैनल को करकर रखिया बेल आइकन को प्रेज करकर रखिया तब तक के लिए मिलते किसी और वीडियो में नए अपडेट के साथ नए कंटेंट के साथ तब तक क्लिए राइड विट बाई